कैसे अचानक हमारे सत्ता पक्ष के कोई भी मित्र किसी को भी देश द्रोही बोल देते हैं, किसी को भी टीवी चैनल पे बैठ के गदार बोल देते हैं, किसी को भी भारत के टुकडे कहने वाला बोल देते हैं, आपको पता है इन बातों से किसी के मन को कितनी तकलीफ, कितना कस पहुंसता है अरे हमारे हिंदू धर में तो लिखा है पूरा विश्व हमारा परिवार है तो जब हम कहते हैं कि पूरा विश्व हमारा परिवार है मानिवर तो हिंदू भी हमारे परिवार का हिस्सा है मुसल्मान भी हमारे परिवार का हिस्सा है हो सकता है भारती जनता कभी भी हम मिटने नहीं देंगे आज इस प्रस्ताओं के माध्यम से इस बात का संकल्ब हमारी सारी राजनीतिक पार्टियों को इस सदन के अंदर लेना चाहिए जब हम कहते हैं विविदिता में एकता भारत की विसेश्टा तो मैं राकेश सिना जी से पूछना चाहता हूँ कि हम इस विसेश्टा को खतम करने पर क्यों तुले हुए क्यों आमादा इस विसेश्टा को समाप्त करने के लिए 89 में आपको साइद याद होगा नहीं याद होगा लेकिन जब कस्मीरी पंडितों को निर्ममता के साथ पीट-पीट के वहां से बाहर किया गया मानवर उस समय हमारी भारती जन्ता पाती सरकार में थी मानवर सरकार में थी ये लोग सक्ता में थे ये सक्ता के भागिदारी थे वीपी सिंग जी प्रधान मंत्री थे और कस्मीरी पंडितों को जब मार मार के भगाया जा रहा था आप सत्ता के साथ बैठे हुए थे खामोस थे ये इतिहास कभी भूल नहीं सकता आप ये भी नहीं भूल सकता इतिहास कि आपकी पार्टी के नेता और आपकी पार्टी के जग मोहन जी जो बाद में केंदरी मंत्री हुए वो वहाँ के राजजपाल थे उनके राजजपाल रहते हुए कस्मीरी पंडितों को वहाँ से मार मार के भगाया गया और ये भी इतियास कभी नहीं भूल सकता इसी सदन में आम आदमी पार्टी के ओर से मैंने मामला उठाय था कस्मीरी पंडितों के पुनरवास की कस्मीरी पंडितों के पुनरवास के लिए साथ वर्सों में आपकी सरकार ने क्या कदम उठाया इस पे चर्चा कीजिए, इस पे बात चीत कीजिए, अरे वो भी एक संस्कृती है, वो भी एक संस्कृती है, वो भी एक छेतर की संस्कृती है, वो भी एक हिंदू धर्म को मानने वाले लोग हैं, अब देखिया आप कस्मीरी पंडितों पे भी इनको समस्या ऐसा, एक तो के पुनरवास के लिए दीजिए मैं तयार हूँ आम आदमी पार्टी के ओर से ये प्रस्ताव ला रहा हूँ आपके बीच में ने मुझे इस महत्तुपोर प्रस्ताव पर अपनी बात रखने का मौका दिया और जब मैं आ रहा था तो राकेश सिना जी को मैंने टीवी पे स Congressman सुनता हूआ या बहुत अच्छी एच्छी बातें बहुत बड़ी बड़ी बातें इन lutे की सुनके अच्छा लगा इनके मूझ से रास्ट्पिता महत्मागांधी का नाम रास्ट्पिता महत्मागांधी के उदारं ये ही तो भारत है मान्यवरु आज... के 75 साल के बाद भी हम उस रास्टपिता महात्मा गांधी की बात कर रहे हैं, उनके विचारों की बात कर रहे हैं, जिससे पूरे दुनिया में भारत की पहचान बनी, आप अमेरिका चले जाएए, आप रूस चले जाएए, आप लंडन चले जाएए, आप कैनेडा चले वह लोगों से आप कहिए कि हम भारत से आए हैं वो भारत के प्रधान मंत्री का नाम शायद बाद मिलेंगे वो भारत के किसी पूर प्रधान मंत्री का नाम भी शायद बाद मिलेंगे वो सबसे पहले कहते हैं आप गांधी के देश से आए गांधी जिसका मतलब अहिंसा गांधी जिसका मतलब भाई चारा, गांधी जिसका मतलब प्रेम, गांधी जिसका मतलब सामंजस्स से समाज को लेकर आगे चलना, उस गांधी से पूरी दुनिया में हमारी पहचान बनी मानिवर, और आज इतिहास के तत्यों की परताल अगर हो रही हैं, तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ मानिवर आजादी के अंदोलन में बहुत से लोगों ने रास्ट पिता महत्मा गांधी का साथ दिया बहुत से लोगों ने नहीं दिया आजादी के अंदोलन में मानिवर अलग अलग विचारधारा अलग अलग मानिता अलग अलग धर्म अलग अलग जाती के लोगों ने एक लक्ष बनाया कि नहीं भारत को आजात कराना है अंग्रेजों से और उस एक उदेस को लेकर भारत माता की आजादी के लिए सभी अलग अलग माननताओं धर्मों जातियों के लोगों ने आजादी के आंदोलन में बापू के नेतुत में देस की आजादी के आंदोलन में हिस्सा लिया मानने और अजाद कराया लेकिन मैं इसके साथ ये भी जोड़ना चाहता हूँ कि जिस विचारधारा के लोगों ने गांधी का साथ नहीं दिया जिस विचारधारा के लोगों ने अंग्रेजों की मुगवरी की मनवर जिस विचारधारा के लोगों ने आजा दी के आंदोर उनको धोखा दिया सावर मती के संत के सोच को स्थापित कर लेकि है कैसे अचानक हमारे सत्ता पक्ष के कोई भी मित्र किसी को भी देश दोही बोल देते है किसी को भी टीवी चैनल पे बैठ के गदार बोल देते है किसी को भी भारत के टुकडे कहने वाला बोल देते आपको पता है इन बातों से किसी के मन को कितनी तकलीफ कितना कस्ट पहुंचता है भारत पूरी दुनिया में जिस हिंदु धर्म की चर्चा स्वामी विवेकानन ने की और उनके सिकागों के भासल को अगर उठा के आप पढ़ेंगे तो उन्हें हिंदु धर्म में अपनी आस्था का सबसे बढ़ा कारण सहिश्णुता को बताया सबसे बढ़ा कारण सभी धर्मों और जातियों को एक साथ लेकर चलने को बताया वसुदेव कुटुम्बकम की हमारी विचारधारा को बताया अरे हमारे हिंदु धर्में तो लिखा है पूरा विश्व हमारा परिवार है तो जब हम कहते हैं कि पूरा विश्व हमारा परिवार है मानिवर तो हिंदु भी हमारे परिवार का हिस्सा है मुसल्मान भी हमारे परिवार का हिस्सा है सिख भी हमारे परिवार का हिस्सा है इसाई भी हमारे परिवार का हिस्सा है अगरे भी हमारे परिवार का हिस्सा है पिछले भी हमारे परिवार का हिस्सा है और जब हम गर्व से भारत माता की जै लगाते हैं तो भारत माता की जै का मतलब 130 करोन हिंदुस्तानियों की मा का जय लगाते हैं 130 करोन हिंदुस्तानियों की लेकिन मुझे अफसोस होता है मुझे बहुत पीरा होती है मुझे बहुत तकलीफ होती है जब भारत माता की जय लगाकर हम किसी जाती के खिलाफ नफरत फैलाने का काम करते हैं जब भारत माता की जय लगाकर हम किसी धर्म के खिलाफ नफरत फैलाने की बात करते हैं भारत माता की जय का मतलब है 130 करोन हिंदुस्तानियों की जय और 130 करोन हिंदुस्तानियों की जय का मतलब है तमिल नाडू वाले का भी जय काईरला वाले का भी जय आसाम वाले का भी जै, उरिसा वाले का भी जै, बंगाल वाले का भी जै, यूपी वाले का भी जै, बिहार वाले का भी जै, पंजाब वाले का भी जै, पूरे हिंदुस्तान की जै, ये सोच अपने अंदर विक्सित की जिए, आप प्रस्ताव लेकिया है राकेश सिना जी, मु में समय तक आधनी रगु ठाकुर जी ने हमेशा यही सिखाया लोहिया के विचारों से हम लोगों को हमेशा सिख्षित करने का प्रसिख्षित करने का काम किया और वो बताते थे किस तरह से किसी धर्म विसेश में आस्था नहोने के बावजूद वो कोई हिंदु धर्म की माननताओं को मानते हों पूजा करते हों अर्चना करते हों ना करते हों लेकिन वो डाक्टर राम मनोह लोहिया रामाइड मिला कायोजन करते थे जिसमें रामाइड के अच्छी बातों का अच्छे संदेसों का लोगों के बीच में परचार परसार हो और अपने जीवन में कैसे बदला हो अगर हम रामचरित मानस की चर्चा करते हैं मानिवर उसकी एक लाइन पे अगर हम अपना पूरा जीवन बिता दे रामचरित मानस की सारी लाइनों को आप पढ़े ना पढ़े उसके विस्तार में जाए ना जाए सिर्फ एक लाइन पे अगर अपना पूरा जीवन हम बिता दे तो हम समझते हैं कि हमारा जीवन धन्य हो जाएगा सब नर करही परसपर प्रीती आपस में प्यार से हम रहें यह हमारा रामचरित मानस संदेज देता है हमारा हिंदु धर्म वसुदेव कुटुम्वकम की बात करता है लेकिन आजादी के 75 साल के बाद हम कहां खड़े आजादी के 75 साल के बाद हम किसी के कपड़े पर सवाल उठाते हैं हम किसी की भासा पर सवाल उठाते हैं हम किसी की जाती पर सवाल उठाते हैं हम किसी के धर्म पर सवाल उठाते हैं क्या ऐसे भारत आगे बढ़ सकता है मनिवर क्या इसे इस देश का विकास हो सकता है क्या ऐसे वसुदे और कुटुमुकम की विचारधारा पूरी दुनिया में फैल सकती है नई और इसलिए अगर हम गौतम बुद्ध को मानते है अगर हम हिंदु धर्म को मानते हैं तो सबसे पहली प्रात्मिक्ता मैं सत्ता पक्ष में बैठे हुए लोग हो या विपक्ष में बैठे हुए लोग हो हमारे आपस में कितने भी मद्वेद हो हो सकता है राकेश सिनाजी से हमारे वैचारिक मद्वेद हो हो सकता है भारती जनता पार् कभी भी हम मिटने नहीं देंगे आज इस परस्ताओं के माध्यम से इस बात का संकल्प हमारी सारी राजनीतिक पार्टियों को इस सदन के अंदर लेना चाहिए मानुवर इस परस्ताओं को आज पास करते हुए ये संकल्प अपने मन में लेना चाहिए ये इमानदारी से लेना चाहिए और अगर हम लोगतंत्र की बात करते हैं मानने वार तो हमारा लोगतंत्र क्या है अलग-अलग दलों के लोग चुनकर आते हैं अलग-अलग राज्यों से चुनकर लोग आते हैं अलग-अलग भासाओं को मानने वाले लोग चुनकर आते हैं ल सब एक साथ मिलकर काम करें जुद एक साथ मिलके काम करते हैं यही भारत का लोगतंत हैं तो जब हम कहते हैं विविदिता में एकता भारत की विसेस्ता तो मैं राकेश सिना जी से पूछना चाहता हूं कि हम इस विसेस्ता को खतम करने पर क्यों तुले हुएं क्यों हमादा इस विसेस्ता को समात्त करने क लिए क्यों हम आपस में रोज नफरत की बात करते हैं क्यों हम लोगों को आपस में जगले कराने की बात करते हैं ये बंद कीजिए ये हमारी पहचान नहीं है ये हमारी संस्कृती नहीं है जिनका आप उधारन दे रहे थे आज अपने भासर में क्या उनके उधारन से देश आ इस देश को आगे लेके जा सकते हैं एक नए भारत की कलपना जब करते हैं आप जब आप स्रेष्ट भारत बनाने की बात करते हैं तो आप भारत आज की परिस्थितियों में कैसे आगे बर सकता इसकी चर्चा करनी चाहिए कैसे हिंदुस्तान को नए रोजगार के साधन मिलेंगे कैसे अच्छी सिक्षा मिलेगी कैसे अच्छी स्वास्त की बेवस्ता होगी इसके बारे में चर्चा करने के आवशकता है मानुआ एक अभी फिल्म की चर्चा बहुत तेजी के साथ पूरे देश में है उस फिल्म की चर्चा आप करते हैं कोई आपती नहीं है फिल्म में देखनी चाहिए फिल्मों के जरीए अगर आपके सामने सच्चाई आ रही है तो सच्चाई आनी चाहिए अपने प्रस्ताओं में मैं तो मान कर रहा हूँ आज इस सरकार से कि वो जो फिल्म कश्मीर फाइल्स है उस फिल्म को यूट्यूब के जरीए पूरे हिंदुस्तान मे फ्रीक ये पूरे देश का एक एक अधरे को देखे दूर दरसन पर उस फिल्म को दिखाईए दो दो तीन तीन बार दिखाईए लेकिन इसके साथ ही साथ मैं ये कहना चाहता हूँ कि सिर्फ किसी के दर्द और किसी की पीड़ा पर मजाक उड़ा कर किसी के दर्द और किसी की पीड़ा पर सवाल ख़ले करके उस पर राजनितिक रोटिया सेकने के बजाए आवश्यक्ता इस बात की है कि उन कस्मीरी पंडितों का पुनर्वास करने के लिए आपने क्या किया ये भी सदन को बताईए 89 में 89 में आपको साथ याद होगा नहीं याद होगा लेकिन जब कस्मीरी पंडितों को निर्ममता के साथ पीट-पीट के वहां से बाहर किया गया मान्वर उस समय हमारी भारती जन्ता पाती सरकार में थी मान्वर सरकार में थी ये लोग सक्ता में थे ये सक्ता के भागिदारी थे वीपी सिंग जी प्रधान मंत्री थे और कस्मीरी पंडितों को जब मार मार के भगाया जा रहा था आप सत्ता के साथ बैठे हुए थे खामोस थे ये इतिहास कभी भूल नहीं सकता आप ये भी नहीं भूल सकता इतिहास कि आपकी पाटी के नेता और आपकी पाटी के जग मोहन जी जो बाद में केंदरी मंत्री हुए वो वहां के राजजपाल थे उनके र पंडितों के पुनर्वास के लिए साथ वर्सों में आपकी सरकार ने क्या करम उठा इस पर चर्चा कि दिए, बातचीत कीजिए अरे वह भी संस्कृती है, वह ही कंडु दर्म को मानने वाले लोग हैं कि अप लेकिन सुनतों लिजिए हमारी पीड़ा तो सुन लीजिए कस्मीरी पंडितों के लिए आपने कुछ नहीं किया मैंने मान लिए सुनतों लिजिए हमारी पीड़ा आप आपने कुछ देखे कस्मीरी पंडितों पे भी समस्या सर कस्मीरी पंडितों की पीड़ा नहीं सुनना चाते मैं खतम कर रहा हूं मैं समात तो कर रहा हूं मैं sir यह कह रहा हूं एक प्रस्ताव सदन में पास कीजिए यह बहुत चर्चा का विषय है सारे सांसद मैं तयार हूं पाँच-पाँच करोर की अपनी निधी एक साल की पूरी की पूरी निधी कश्मीरी पंडितों के पुनरवास के लिए दीजिए मैं तयार हूँ आम आद्मी पार्टी के ओर से ये प्रस्ताव ला रहा हूँ आपके बीच में बहुत बहुत धन्यवाद